नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल SamsStudy में। आज हम बात करेंगे latest appointments ऑफ मार्च 2022 के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे, ये पार्ट टू है दोस्तों, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद हम लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, आप उस वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। इस वीडियो में हम बताया है इंटरनेशनल labour organization के बारे में, नाटो के बारे में, यूएन एडवाइजरी बोर्ड के बारे में, आईएलओ के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों। barc के बारे में हम बात करेंगे, badminton authority of india के latest appointment के बारे में, कौन-कौन नए नए चेयरमैन, प्रेसिडेंट, जो कि डायरेक्टर जनरल, एमडीसीओ कौन बने हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिए, काफ़ी सारा चीज़ आपको जानने के लिए मिलेगा। चलिए दोस्तों जानते हैं पहले स्लाइड के बारे में। Jay Shah's term extended by one year as a president of asian cricket council. तो asian cricket council के करंट प्रेसिडेंट जो हैं जय शाह, इनका टर्म एक साल के लिए और एक्सटेंड किया गया है, यानी कि 2023 तक ये बने रहेंगे प्रेसिडेंट पद पर ऑफ asian cricket council के। तो asian cricket council का गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरासी को, उन्नीस सौ तिरासी को इसको बनाया गया था एंड इसका हेडक्वार्टर आप पाएंगे श्रीलंका की कैपिटल कोलंबो में। अगर हम बात करें दोस्तों बीसीसीआई, तो जय शाह बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं एंड बीसीसीआई को बनाया गया था 1928 को, तो 1928 को बीसीसीआई को बनाया गया था। एंड बीसीसीआई के करंट प्रेसिडेंट कौन है, ये आपको comment सेक्शन पर इसका आंसर देना है। तो 2023 तक asian cricket council के प्रेसिडेंट पद पर रहेंगे Jay Shah. Indian economist Jayati Ghosh named as member of UN's advisory board. तो यूनाइटेड नेशन के एडवाइजरी बोर्ड में मेंबर बन चुकी हैं जयंती घोष जी। यहाँ पर देखिए इनका इमेज, तो ये इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं, याद रखिए। तो अगर हम बात करेंगे यूएन के, यूनाइटेड नेशन के एडवाइजरी बोर्ड के, तो इसको बनाया गया था 2013 को, याद रखिए। यूएन एडवाइजरी बोर्ड का गठन किया गया था 2013 को एंड इसके 2022 में मेंबर बन चुकी हैं जयंती घोष, इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं, याद रखिए। The Reserve Bank of India has approved the appointment of Pralay Mondal as the interim managing director and CEO of CSB Bank. तो कैथोलिक सीरियन बैंक के अब बनेंगे interim managing director and CEO कौन? प्रलय मंडल। यहाँ पर देखिए इनका इमेज, सीएसबी बैंक का लोगो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आरबीआई ने प्रलय मंडल जी को अपॉइंट किया है as interim managing director MD and CEO of Catholic Syrian Bank. अगर हम बात करें कैथोलिक सीरियन बैंक, इसको बनाया गया था 1920 को, 1920 को। तो अगर हम बात करें दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसको बनाया गया था 1935 को, यानी कि asian cricket council के 3 साल पहले 1935 को बनाया गया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई को।
चलिए दोस्तों जानते हैं एक महत्वपूर्ण appointment के बारे में। NATO extended Jens Stoltenberg's term by a year, यानी कि 2023 तक नाटो के secretary general कौन बने रहेंगे? जेंस स्टोल्टेनबर्ग। यहाँ पर देखिए इनका इमेज। तो हमने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के वीडियो में जो बताया था, नाटो के secretary general जेंस स्टोल्टेनबर्ग अब ये 2023 तक इनका पद संभालेंगे। अगर हम बात करेंगे नाटो, आप जानते होंगे रशिया यूक्रेन वार में ये बहुत बार आता है नाटो, तो इसका फुल फॉर्म है नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन। और एक बार सुन लो, नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन है नाटो का फुल फॉर्म एंड इसको बनाया गया था उन्नीस सौ उनचास को, 1949 को। एंड इसका हेडक्वार्टर आप पाएंगे ब्रसेल्स में, जो कि बेल्जियम का कैपिटल है। तो नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ब्रसेल्स में, इसको याद रखें। Lieutenant general Vinod ji Khandari appointed as adviser in defence ministry. तो डिफेंस मिनिस्ट्री में एडवाइज़र कौन अपॉइंट किए गए हैं? लेफ्टिनेंट जनरल विनोद जी खंडारी। यहाँ पर देखिए इनका इमेज। तो अगर हम बात करेंगे खंडारी जी के बारे में तो 2022 में ये बन चुके हैं डिफेंस मिनिस्ट्री के एडवाइज़र, याद रखिए। और डिफेंस मिनिस्ट्री किन के पास है? श्री राजनाथ सिंह जी के पास है, जो कि हमने कैबिनेट मिनिस्टर के वीडियो में आपको डिटेल्स में ये सारे चीज़ें बताया था। आई होप आप उस वीडियो को देखे होंगे। चैनल पर आप सर्च मारिएगा दोस्तों कैबिनेट मिनिस्टर SamsStudy, आप पहुंच जाएंगे हमारे वीडियो में। तो चले जानते एक इम्पोर्टेंट appointment के बारे में। तो 2022 में जेट एयरवेज के सीईओ कौन से? जेट एयरवेज के सीईओ बनेंगे संजीव कपूर। तो याद रखिए संजीव कपूर अब करंट सीईओ हैं 2022 में जेट एयरवेज के। यहाँ पर देखिए जेट एयरवेज का लोगो। एंड अगर हम बात करें जेट एयरवेज, इसको बनाया गया था उन्नीस सौ बानवे को, 1992 को इसको फाउंड किया गया था। एंड इसके फाउंडर थे नरेश गोयल। कौन थे? नरेश गोयल। तो संजीव कपूर जी को आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि करंट सीईओ हैं जेट एयरवेज के। चलो दोस्तों जानते हैं एक महत्वपूर्ण appointment के बारे में। तो गिलबर्ट हुंगबो, यहाँ पर देखिए गिलबर्ट हुंगबो जी को named the next director general of ILO. तो आईएलओ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल labour organization. क्या है? इंटरनेशनल labour organization है। तो इसके नेक्स्ट डायरेक्टर जनरल बनेंगे गिलबर्ट हुंगबो। अगर हम बात करेंगे इंटरनेशनल labour organization, इसको बनाया गया था 1919 को। तो हमने अभी अभी पढ़ा था दोस्तों, नाटो को बनाया गया था उन्नीस सौ उनचास को, 1949 को। एंड इंटरनेशनल labour organization को बनाया गया था 1919 को। तो नाटो के secretary general कौन थे? Jens Stoltenberg. And international labour organization के नेक्स्ट डायरेक्टर जनरल बनेंगे गिलबर्ट हुंगबो। एंड ये जो आईएलओ का हेडक्वार्टर आप आएंगे स्विट्जरलैंड में।
चलो दोस्तों जानते हैं एक इम्पोर्टेंट appointment के बारे में। Shashi Sinha named as new chairman of BARC. तो बार्क का फुल फॉर्म क्या है? ब्रॉडकास्ट ऑडियंस research council. और एक बार सुन लो, broadcast audience research council of India है बार्क का फुल फॉर्म। एंड इसके नए चेयरमैन 2022 में बन चुके हैं शशि सिन्हा। कौन? शशि सिन्हा। यहाँ पर देखिए इनका इमेज एंड बार्क का लोगो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर हम बात करेंगे दोस्तों बार्क, इसका गठन किया गया था 2010 को एंड इसका हेडक्वार्टर आप पाएंगे आरबीआई के हेडक्वार्टर मुंबई के पास। तो मुंबई में ही आरबीआई के हेडक्वार्टर है एंड बार्क का भी हेडक्वार्टर यानी कि ब्रॉडकास्ट ऑडियंस research council का भी हेडक्वार्टर मुंबई में है एंड एसबीआई का भी हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो आई होप आप इन सारी चीज़ों को समझे होंगे। तो शशि सिन्हा बन चुके हैं बार्क के नए चेयरमैन। चलिए दोस्तों जानते हैं और एक महत्वपूर्ण appointment के बारे में। तो Himanta Biswa Sarma re elected as president of BAI यानी कि badminton authority of India के प्रेसिडेंट के पद पर 2026 तक रहेंगे हिमंता बिस्वा शर्मा। तो आप पूछेंगे हिमंता बिस्वा शर्मा कौन है? तो ये आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं। तो हिमंता बिस्वा शर्मा को री इलेक्ट किया गया है as president of badminton authority of India. 2026 तक ये बने रहेंगे बीएआई के प्रेसिडेंट। एंड जो कि badminton authority of India को बनाया गया था 1934 को एंड 1935 को बनाया गया था आरबीआई को। इसको याद रखें, टेक्निक के माध्यम से हम बता रहे हैं। तो badminton authority of India का हेडक्वार्टर आप पाएंगे भारत की राजधानी नई दिल्ली में एंड ये आरबीआई के एक साल पहले बना था badminton authority of India. IFS officer Renu Singh appointed forest research institute director. तो यहाँ पर देखिए इनका इमेज रेनू सिंह जी को अब के डायरेक्टर बनेंगे ये फॉरेस्ट research इंस्टीट्यूट यानी कि एफआरआई के। तो ये एक आईएफएस ऑफिसर हैं, बहुत ही रिनाउंड ऑफिसर हैं रेनू सिंह जी। हमने अभी भी पढ़ा था दोस्तों badminton authority of India के चेयरमैन के पद पर, सॉरी प्रेसिडेंट के पद पर रहेंगे हिमंता बिस्वा शर्मा 2026 तक एंड फॉरेस्ट research इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर 2022 में बन चुके हैं रेनू सिंह जी। यहाँ पर देखिए इनका इमेज। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल ऑप्शन पर रखें और वीडियो को एक लाइक करिएगा दोस्तों, बहुत ही हार्डवर्क लगता है। तो अगर आपने हमारे पुराने वीडियो को नहीं देखा है तो इस आइकन को क्लिक करिए, आप पहुंच जाएंगे उस वीडियो में।